भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष tejaswi surya ने rajad और tejaswi yadav के 10 लाख नौकरी के चुनावी घोषणा पर करारा प्रहार किया है। सूर्या ने कहा है कि अपनी राजनीतिक बेरोजगारी दूर करने के लिए इस तरह की बयानबाजी किए जा रहे हैं, जो कि पूर्ण रूप से झूठे कुतर्क हैं। सांसद tejaswi surya ने डेहरी विधानसभा क्षेत्र के जमुहार में प्रेस वार्ता करते हुए कहा कि जिन लोगों को पहले काम करने का मौका मिला तो कांड करने में लग गए और अब राजनीतिक रूप से बेरोजगार हो गए हैं तो अपनी बेरोजगारी दूर करने के लिए झूठे वादे किए जा रहे हैं। tejaswi surya ने नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav पर प्रहार करते हुए कहा कि जिन लोगों ने अपने जीवन काल में एक दिन का भी ईमानदारी पूर्वक रोजगार कर कुछ नहीं कमाया हो, उसे रोजगार पर बात करने का नैतिक अधिकार नहीं है। दरअसल tejaswi yadav ने चुनाव से ठीक पहले एक बड़ी घोषणा की है, जिसमें बिहार में 10 लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने की बात कही गई है, वो भी पहले ही कैबिनेट की बैठक के दौरान। तेजस्वी की इस घोषणा के बाद से ही बिहार के सियासी दल उन पर लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं। विपक्ष के लोगों ने तो यहां तक पूछ दिया है कि तेजस्वी इतनी नौकरियों के लिए पैसा लाएंगे कहां से। बिहार में पहले चरण के चुनाव में 28 अक्टूबर को वोट डाले जाने हैं और तेजस्वी अपने हर चुनावी सभा में 10 लाख लोगों को रोजगार देने की घोषणा सबसे पहले कर रहे हैं।